हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके यूट्यूब चैनल पर anexpertofgsallguru। और आज हम लोग बात करने वाले हैं बेसिकली BIHAR VIDHAN SABHA की जो नई वैकेंसी आने वाली है या जो नई वैकेंसी आई है उसका फॉर्म के रिगार्डिंग। बहुत सारे बच्चे लगातार मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम आ रही है पेमेंट को रिगार्डिंग, रजिस्ट्रेशन को रिगार्डिंग। तो आज इस वीडियो में तमाम उस मुद्दे पर बात करेंगे कि किस तरह से फॉर्म भरना है, कैसे पेमेंट करना है और कैसे आपको फाइनल फॉर्म सबमिट करना है और फॉर्म भरने समय किन किन बातों का ध्यान रखना है ताकि एक बार अगर फॉर्म फिलअप हो जाए तो फिर दोबारा आपको एडिट का मौका नहीं दिया जाएगा। इसलिए सावधानीपूर्वक कैसे फॉर्म भरेंगे, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले जो नए व्यूअर्स चैनल को देखकर बताना चाहते हैं कि इस चैनल पर आपको बिहार के सभी लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में अपडेट दिया जाता है। जैसा कि आपको पता है कि इस साल बिहार में लगातार वैकेंसी आने की लगातार संभावना है, 2024 में लगातार वैकेंसी आएंगे ही आएंगे। इसलिए वैसे बच्चे जो बिहार किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन हिट कर लें ताकि उनको सारा नोटिफिकेशन यहाँ से मिलते रहे और उनकी सफलता हमारे मार्गदर्शन के साथ सुनिश्चित हो सके। ठीक है दोस्तों, जाहिर सी बात है कि बिहार में इस बार जैसा कि सबको पता है कि बम्पर वैकेंसी आने वाली है, इसलिए इस बार ये मौका छोड़ना नहीं है। अब बात करते हैं BIHAR VIDHAN SABHA सचिवालय का। लगातार बहुत सारे बच्चों को मुझे मैसेज आ रहा था कि सर किस तरह से फॉर्म को भरना है। देखिए यहाँ पर दो तीन क्राइटेरिया को आप लोगों को मन में मतलब बिल्कुल पॉइंट क्लियर करना होगा। पॉइंट नंबर वन ये होगा कि सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन जिस दिन करना होगा, रजिस्ट्रेशन करने के तीन दिन बाद आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, यानी रजिस्ट्रेशन के तुरंत बाद आप फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। पॉइंट नंबर वन, जो कि मैक्सिमम बच्चे मुझे लगातार मैसेज कर रहे हैं कि सर मैंने रजिस्ट्रेशन कर दिया है और हमारा फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा है। तो रजिस्ट्रेशन के तीन दिन बाद आप अपने फॉर्म को फिलअप कीजिएगा, ठीक है। Point number one. Point number two की बात हो रही है पेमेंट का। सर मेरा पेमेंट जो लिखा रहा है 180 मिनट लेट, 190 मिनट लेट, ऐसे करके पेमेंट के ऑप्शंस में आ रहे हैं कि हमारा पेमेंट जो है वो लेट से आ रहा है। तो देखिए पेमेंट जब भी आप लोग कीजिएगा तो दो टाइम में कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा बच्चे एक साथ पेमेंट कर रहे हैं और BIHAR VIDHAN SABHA की बात करते हैं, सर्वर जो इसका है वो काफ़ी कह सकते हैं लोड लेने वाला सर्वर नहीं है, इस कारण से पेमेंट आपके फंसने के चांसेस रहेंगे। तो आप पेमेंट दो टाइम कीजिएगा, या तो आपके पास लैपटॉप है या फिर मोबाइल है तो आप रात में इसको कोशिश कीजिए, जैसे 12 बजे हो गया या साढ़े बारह बजे, जैसे कि आप लोग विद्यार्थी समय पढ़ते हैं उस टाइम में कीजिए, नहीं तो फिर अर्ली मॉर्निंग कीजिए, बिल्कुल आपका पेमेंट हो जाएगा, ठीक है। आप लोग क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम बच्चों को मैं देख रहा हूँ कि वो 10 बजे से लेकर के 3-4 बजे तक के बीच में पेमेंट कर रहे हैं। अब इसमें क्या होता है कि दो तीन फैक्टर्स होते हैं पेमेंट ना लेने के। एक तो BIHAR VIDHAN SABHA का सर्वर होता है, ठीक है, IT cell वाले जो होंगे, जो पता होगा, जो IT background से होंगे, और दूसरा आपका नेट का स्पीड। बहुत सारे बच्चों के पास जो होता है वो मोबाइल से फॉर्म भरते हैं तो मोबाइल का उतना हाई स्पीड नहीं रहता है, और जिनके पास अगर मान लीजिए वाईफाई है तो वाईफाई वाले उनका स्पीड स्ट्रांग है लेकिन सर्वर सपोर्ट नहीं कर पा रहा, तो ये दो तीन फैक्टर होते हैं जिस पर क्या पेमेंट डिपेंडेंट है कि सक्सेसफुल हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसलिए दो बातों का ध्यान रखिएगा, एक तो आपको पेमेंट करना है तो आपको 12 बजे रात के बाद कीजिए और नहीं तो अर्ली मॉर्निंग कीजिए, बिल्कुल आपका पेमेंट हो जाएगा, ठीक है। पेमेंट होने के बाद याद रखिएगा कि आप जो फॉर्म फिलअप कीजिएगा उस फॉर्म में कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा, जैसे कि एक आपका अपना एज देख लीजिएगा, दूसरा एनसीएल सर्टिफिकेट। बहुत सारे बच्चे मुझे लगातार मैसेज कर रहे थे कि सर मेरा एनसीएल सर्टिफिकेट अब बना है, उस टाइम नहीं बना है। तो याद रखिएगा जिन बच्चों का भी एनसीएल सर्टिफिकेट फॉर्म अप्लाई के टाइम नहीं बना है और अगर वो अभी बना रहे हैं तो ऐसा कहीं नहीं है कि उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे मुझे लगता बच्चे लगातार मैसेज कर रहे थे कि सर जो नॉन क्रीमी लेयर का जो होता है फॉर्म, मेरा जो मेरा सर्टिफिकेट बना हुआ ये अब का है, उस टाइम नहीं भरा गया था। तो वैसे बच्चे जनरल कंसीडर्ड होंगे, उनका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है, पॉइंट नंबर वन। दूसरा, अगर आप लोग एनसीएल सर्टिफिकेट बना के रखते हैं तो रख लीजिए, क्योंकि आने वाले बिहार में लगातार वैकेंसी आने वाली है। और अगर आप इसके बारे में नहीं पता है कि एनसीएल सर्टिफिकेट क्या होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ये आपके लिए बिल्कुल एक फ़ायदेमंद सर्टिफिकेट है उन बच्चों के लिए जो इस दायरे में आते हैं। उसका मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा कि एनसीएल सर्टिफिकेट में कौन कौन आते हैं, उसका क्या लाभ होगा बिहार सरकार की नौकरियों में। और जिनको पता है वो अपना बना के रख लीजिए, क्योंकि बिहार में भी आठ दस वैकेंसी आने वाली है। आपका सचिवालय सहायक आने वाला है, बिहार दरोगा आने वाला है, ग्रुप डी आने वाली है, लाइब्रेरियन का आने वाला है, फिर अन्य विभाग में भी आने वाली रिक्तियाँ, रिक्तियाँ तो लगातार आने ही वाली हैं, इसलिए एन सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, ठीक है। और जो बच्चों का अभी बना है उस टाइम नहीं बना था, उनके लिए खास करके ये संदेश है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, आप जनरल कैंडिडेट के रूप में काउंट करे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी बेसिक जानकारियाँ थी जो मैं लगातार आपके माध्यम से मैं देख रहा था, जो आप मुझे मैसेज कर रहे थे, तो मैंने कहा कि तमाम बच्चों को मिलाकर एक वीडियो बना दिया जाए ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट में जरूर कीजिएगा कैसा वीडियो लगा। साथ ही साथ ये वीडियो उन दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा जो वीडियो जो जो बच्चे बिहार किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनको भी ये परेशानी ना हो और एक बार में उनको समझ में आ जाए, ठीक है। तो ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए बने चैनल पर। Bye bye, take care, nice day, जय हिंद, जय Bharat, that's all, thank you.